तो जी अब है हमारे पास चैप्टर नंबर सेवन के मिसलीनियस के एक्जामपल करेंगे हम तो क्या है हमारे पास एक्जामपल नंबर ट्वेंटी है कि कुश्चन है कि how many words with or without meaning each of three vowels and two consonants तो vowels कौन से होते हैं हमारे पास जो a, e, i, o, u और consonant जो बच गए हो सारे consonant होते हैं और किस letter की मदद से involute एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ तो इसमें total कितने word है हमारे पास? 8 तो इसमें से सबसे पहले तो आपको vowel चाटने पड़ेंगे देखे, इस question में क्या है? आपको selection भी करनी है और arrangement भी करनी है तो इसमें permutation भी है और combination भी है तो सबसे पहले तो आपको इसमें से selection करना है और उसके बाद आपने उसकी arrangement कर देनी है तो देखे, आपके पास vowelsल कितने हैं इसमें? i है, o है, q और e तो कितने vowelsल से हैं हाँ पर हमारे पास? चार और consonant कितने है? n तो जी, consonant भी कितने है इसमें हमारे पास? चार n, v, l, and t तो आपने क्या करना है? सबसे पहले तो आपको word select करने है क्या करना है? यहाँ पर आपको selection करनी है तो vowelsल कितने select करने है आपने? चार, three select करने है और यह three कितनों में से select होंगे? चार में से और दो आपने consonant है तो यह दो कितनों में से होगे? चार में से तो total word कितने बने हैं आपके? पाँच तो इसका answer कितना है देगो 4C3 किसके बराबर होता है 4C1 के यानि कि only 4 और ये किसके बराबर 3 into 1 यानि कि 24 आ गया तो 24 तरीके से आप क्या कर सकते हो इनकी selection कर सकते हो अब देखे ये तो हो गया कि आपने इन word को vowels और consonant को select कर लिया अब आपने इनको arrangement करनी है तो total word कितने है यहाँ पर 5 तो 5 आपस में अपनी position कैसे change करेंगे 5 factorial तो इसमें जो total case जो आएगा वो क्या answer आएगा आपका 24 into 5 factorial है निकी 24 into 120 तो ये 0 हो गया 240 10 से हो गया और 48 तो answer आजाएगा 2880 देखेजी इसके बाद है हमारे पार example number 21 क्या दिया हुआ है a group consists of 4 girls and 7 boys मतलब एक group है जिसमें 4 लड़किया है और 7 लड़के हैं most important question है ये in how many ways can a team of 5 member तो हमें इन में से कितने लोग select करने है पांच member हमें select करने है कितने लोग सेलेक्ट करने हमें 5 मेंबर किन में से 4 लड़किया और 7 लड़कों में से टोटल कितने सेलेक्ट करने हमें 5 मेंबर पड़ यहां पर क्या है ना कुछ कंडिशन्स दी गई है जैसे पहली कंडिशन है कि no girl कि कोई भी लड़की नहीं होनी चीए देखिए 5 बच्चे सेलेक्ट करने है कोई भी लड़की नहीं होनी चीए तो इसका मतलब सारे के सारे क्या होंगे लड़के तो टोटल लड़के कितने हैं 7 और कितने सेलेक्ट करने हैं 5 तो क्या कंबिनेशन बनेगा 7C5 अब देखिए 7C5 किसके बराबर होगा फर्स पार्ट दन है कोई कनफूजन देखिए next पार्ट क्या है इसका कहर है कि at least one boy and one girl कह रहा है कि कम से कम at least one boy and one girl कह रहा है कि कम से कम एक लड़की होनी चाहिए और एक लड़का होना चाहिए जाधर से जाधर की बात नहीं हो देखो at least और at most में यही फर्ग होता है at least का मतलब है कम से कम होना चीए और at most का मतलब जाज़ स्यादा मतलब कम से कम एक लड़का एक लड़की होने ही चाहिए दो लड़के हैं तब भी कोई दिक्कत दी तीन लड़के हैं तब भी कोई दिक्कत दी चार लड़के हैं तब भी कोई दिख रहे तो कहने का मतलए यहाँ पर क्या है कई सारे केस बनेंगे जैसे सबसे पहला केस बनता है कि हम मानके चलते हैं कि सिर्फ एक लड़का है ठीक है कितने लड़के लिए हमने एक तो एक लड़के के सलेक्शन कैसे होगी 7C 1 तो टोटल कितने बचे सलेक्ट करने है 5 जिसमें से एक तो सलेक्ट हो गया लड़का तो बचे कितने 4 अब वो चारो के चारो क्या होंगे लड़की और साथ की साथ दूसरी कंडिशन का भी ध्यान रखना है कि कम से कम एक लड़की होनी चीए तो ये कम से कम एक लड़की है इसी तरीके से केस 2 बनेगा अब देखो कम से कम एक लड़का था दो लड़के भी हो सकते हैं तो 7C 2 इंटू में क्या 4C 3 क्योंकि 5 बनने चीए केस 3 क्या हो जाएगा 7C 3 इंटू में 4C 2 केस 4 क्या हो जाएगा 7C 4 चार लड़के आगे और 4C 1 एक लड़की देखे केस 5 नहीं बन पाएगा क्योंकि केस 5 में आप क्या करोगे 5 लड़के लोगे अगर 5 लड़के तो लड़के हैं तो 0 पर condition क्या है कम से कम एक लड़की होने ही चाहिए अगर इसी को आप कम से कम एक लड़की से solve करते तो ये इस तरीके से उल्टा चल जाता तो जो total selection आएगी वो क्या होगा इन सब को आपने add कर देना है तो आप क्या कीजिए इनको आपस में single single चाहिए solve करके add कर दीजिए चाहिए सबको एक साथ कर दीजिए देखे 7C1 into मतलब 7 और 4C4 भी क्या होगा 1 अगर आप solve करेंगे तो 4C तो ये तो कितना आगया 7 और ये कितना बनेगा 7C2 मतलब 7 by 2 6 by 1 और 4C3 किसके बराबर होता है 4C1 के बराबर होता है ये भी आपको बताया गया तो जी 42 into 2 कितना 84 हो गया 7C3 कैसे 7 by 3 into 6 by 2 into 5 by 1 और 4C2 का मतलब 4 by 2 into 3 by 1 तो ये 3 कड़ गया और ये 2 से 4 कड़ गया 6 into 5 कितना 30 30 into 7 कितना 200 10 लास्ट पार्ट में क्या होगा 7C4 का मतलब क्या 7 by 4 डन और 4C1 का मतलब 4 by 1 तो जी ये 4 से 4 कड़ गया 3 और 2 से 6 कड़ गया तो जी क्या बच गया यहाँ पर हमारे पास 5 into 4 20 और 20 into 7 140 तो आपने क्या करना है इन सब को add कर देना है आपका answer आ जाएगा तो 7 प्लस 84 प्लस 210 प्लस 140 आंसर आएगा 4 4 डन है देखे इसी का लास्ट पार्ट है क्यारा है क्यारा है at least 3 girls at least 3 girls कि कम से कम 3 लड़किया तो होने ही चाहिए तो देखे इसमें केस क्या बनेगा मान गले सबसे कम से कम कितनी लड़किया तो टोटल लड़किया चार थी अगर 3 लड़किया है तो टोटल 5 है तो लड़के कितने होंगे 2 ये केस 1 है केस 2 में क्या होगा भाई 4 लड़किया भी तो हो सकती है तो 4C 4 इन 2 में 7C 1 हो जाएगा अब 5 लड़किया तो हो नहीं सकती क्योंकि total लड़किया कितनी है 4 है तो आपका total selection क्या हो जाएगा इनको आपने add कर देना है तो 4C3 into 7C2 plus में तो यह कितना answer आएगा 4 by 3 into 3 by 2 into 2 by 1 7 by 2 into 6 by 1 4C4 तो क्या होता है 1 ही होता है और 7C भी कितना होता है 7 ही होता है ठीक है डन है यह तो यह क्या हो रहा है 2 2 की मदद से 4 कड़ गया और 1 3 से 3 कड़ गया तो 42 84 plus में 7 तो कितना answer आगया 91 देखिए next question भी काफे interesting है कह रहा है कि एक word दिया हुआ है again कह रहा है कि again से आप जितने भी with or without meaning word बना सकते हैं उनको बनाईए ठीक है तो सबसे पहली बात तो इसके जो total case बनेंगे total arrangement क्या होगी देखिए 5 word है तो 5 factorial और a दो बार repeat है तो 2 factorial इसका answer आएगा 60 तो यानि कि आप 60 तरीके से इन शब्दों को यूज़ करके अलग-अलग with or without meaning word बना सकते हैं कह रहा है कि ऐसे 60 word बनाईए और उन सब को dictionary में लिख दीजी तो आपको पता है dictionary में alphabet के हिसाब से होता है dictionary में लिखने के बाद बताईए कि 49th जो word है sorry जो 50th word है वो कौन सा होगा यानि कि इन 60 words को आपने क्या करना है dictionary में लिखना है बनाना है dictionary में लिखना है और कह रहा है कि जो 50 वा word है वो कौन सा होगा ये हमें find करना है तो काफे interesting question होता है ये तो देखे dictionary में कैसे होते हैं सबसे पहले alphabetic order में होते हैं कि सबसे पहले A आएगा फिर B वाले आएंगे फिर C वाले आएंगे अगर इस शब्त की बात करेंगी हम मानके चलते हैं कि पहला जो word है वो कौन होगा A तो हमने इसमें कई case बनेंगे जैसे case 1 में case 1 है word start with A तो यानि कि आपने first position पर A को क्या कर दिया fix कर दिया तो 5 में से देखिए 5 में से एक word को तो आपने fix कर दिया तो बचे कितने 4 तो 4 कैसे आएंगे 4 into 3 into 2 into 1 यानि कि 4 factorial कितना हो गया 24 यानि कि 24 case तो ऐसे हैं जब आपको A से word start होगा तो पहले 24 से तो आपका कोई काम ही नहीं था तो ये हट जाता है case 2 में आएगा देखिए इसके बाद बताईए A के बाद कौन आएगा यहाँ पर G G 7th नमबर पर आ रहा है तो G से word start होगा तो अब क्या किया हमने word में G को fix किया word start with G तो जैसे ही आपने पहले word पर G को fix किया तो बचे कितने 4 तो इन 4 का भी क्या हो गया 4 factorial बट इन 4 में A दो बार आ रहा है तो 2 factorial से क्या करना पड़ेगा divide तो इसका आंसर कितना आ गया 12 यानि कि पहले A वाले 24 जी वाले 12 तो टोटल कितने हो गया 36 बट हमें तो पचासवा word निकालना है तो जी case 3 में क्या होगा आपके पास अब word किससे start होगा I से अब क्या होगा word start with I देखिए जैसे ही word I से start होगा तो I fix हो गया तो बचे कितने 4 factorial और A दो बार है तो 2 से divide तो कितना अब इन सब को आप add कर दीजिए तो कितना बना 24 प्लस 12 प्लस 12 यानि कि 48 हो गया मतलब 48 word जो है वो लिखे गए है डिक्शनरी में अब जो 12 बचे आपका answer उन्ही 12 में से 1 है आपने कौन सा निकालना है 58 तो आपको पता है कि जो 49th word होगा वो N से start होगा confirm है तो पहला word N हाएगा अगला क्या आएगा A आएगा अगला क्या आएगा A आएगा alphabet order में अगला क्या आएगा इसमें G आएगा और अगला क्या आएगा आए आएगा यानि कि नागी आगया अब जो 50th word होगा अगर आपने dictionary देखी है तो तब ही ये solve होगा तो ये दोनों आपस में change हो जाएगे तो क्या बनेगा N A A I G और यही क्या है आपका answer होगा अगर 51th पूस्ता तो ये A उदर चला जाता आए इधर फिर से अगर 52 पूस्ता तो ये और change होते रहते ये तभी हो पाएगा question जब आपने dictionary अच्छे से देखनी आती है देखेजी next question है हमारे पास कि how many numbers greater than कितना लिखाए है 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 letter का मतलब 6 zero है जानी कि 10 lakh के बात हो रही है can be formed मतलब हमें number बनाने किस से बड़े 10 lakh से बड़े number बनाने है और किनकी मदद से 1, 2, 0, 2, 4, 2, 4, 2, 4 इनकी मदद से तो यहाँ पर इस से बड़ा बनाना है कितने digit हैं हाँ पर 7 digit है और यह number भी कितने हैं हमारे पास तो यह तो बात confirm होगी है कि इन 7 का use किया जाएगा देखिए अगर आप इनका use करते हैं और 0 को आगे नहीं रखते हैं तो वो number हमेशा 10 lakh से बड़ा होगा यह confirm है आप कर भी सकते हैं लेकिन जहाँ 0 एकदम extreme यान कि first position पर आ जाता है left side से first position पर तो वो तो six digit का हो गया तो वो तो सही नहीं हो सकता है तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे तो हमें इसमें word ये direct वही question है जिसमें आपको seven digit का word बना number बनाना है यहाँ ठीक है बट उस seven digit में कुछ क्या होंगे six digit क्या आ जाएंगे जिसको आप last में आगे क्या कर दोगे eliminate कर दोगे तो सबसे पहले हम क्या निकालते हैं यहाँ पर seven digit number ये क्या बनेगा total arrangement जो भी आप इसकी total arrangement करेंगे minus में six digit number तो ये formula बनेगा तो सबसे पहले आप क्या निकालोगे इसकी total arrangement देखे total arrangement कैसी होगी साथ है तो seven factorial और दो कितनी बार repeat है तीन बार तो तीन factorial और चार कितनी बार है तो दो factorial बताओ simple सी बात है तो ये कितना बनेगा साथ इंटू छे इंटू पांच इंटू और टू factorial का टू और थ्री factorial का गड़ गया दो हो गया चार सु वीस आ गया ये तो total arrangement निकली है अब हमें क्या निकालने होंगे six digit number देखे six digit number में आप क्या कीजिए zero को remove भी कर दो तो बचे कितने छे जिसमें से दो कितनी बार है तीन बार और चार कितनी बार है दो बार तो six into five into four into three factorial upon में कितना आ गया 60 तो जी जो number seven digit number है आपके देखे अगर ये zero ना होता तो बड़ा simple सा कोशन है वो zero दिया ही इसलिए जाता है कि आप किस तरीके से solve कर दें तो seven digit क्या बनेगा आपका four twenty minus answer खतम question तो ये miscellaneous का last example शुरू कर रहे हैं हम question है कि in how many ways five girls यानि कि पांच लड़कियों को किस तरीके से बठाया जाए पांच लड़कियां है और तीन लड़कें है कि इनना किस तरीके से बठाया जाए कि कोई भी दो लड़के एक साथ नहीं होने चाहिए तो आप क्या कीजिए सबसे पहले तो girls को sitting बठा दीजे तो पांच लड़कियां उनको बठा दिया गया अगर दो लड़कों को साथ नहीं बठाना है तो मतलब एक लड़का यहां पर एक यहां पर एक यहां पर एक यहां पर एक यहां पर और एक यहां पर अगर आप देखें कि लड़कों के लिए कितनी position है एक दो तीन चार पांच और छे position है तो लड़कों के लिए total कितनी position हना है और लड़के है कितने तीन तो लड़के किस तरीके से बैठेंगे 6P3 याद कीजिए arrangement करना है अब देखिए होगा क्या यह जो 5 लड़की है मालों यह लड़की यहां भी जा सकती है यह लड़की यहां आ सकती है यह लड़की यहां आ सकती है तो यह 5 लड़की अपनी position कैसे change करेंगी 5 factorial से तो इसको आप solve करेंगे 6P3 का मतलब 6 upon में 3 factorial into में 5 factorial यानि कि 6 into 5 into 4 into 3 factorial और 5 factorial की 120 और upon में क्या तो यह कितना answer आ जाएगा आपका इसको solve करके 14400 तो जी यहां पर आपके miscellaneous के examples खतम हो जाते हैं और इसी के साथ यह chapter भी खतम हो जाता है अब आप लोगों ने miscellaneous के questions खतम करने हैं जहां पर भी doubt होगा आप पूछ सकते हैं एप उने ने Odyssey और में झाम में झाका मिनें यहां रापके यह कि जरी ने आपके आप पका यह मेरों गजह ठावन